में हूँ विनोद और आज किस वीडियो में हम जानेंगे transform data के बारे में आप देखेंगे data type के अंदर एक option है हमारा get and transform data जिसके अंदर हम सीखेंगे कि आप किस तरह से different types की files को ms excel के अंदर import कर सकते हैं और साथ ही हम यहाँ भी जानेंगे कि हम किस तरीके से MS Excel की फाइल को एक दूसरी फाइल के साथ लिंक कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे सब्सक्राइब कर लें, हम इसी तरह से आप के लिए बैदरी वीडियो को दिखाई देगा, गेट डेटा का, गेट या फिर आपका कोई डिफरेंट टाइब का फॉल्डर हो तो इन में से आप किसी भी तरीके की कोई भी extension convert कर सकते हैं इसको import कर सकते हैं जिसमें आप देखेंगे एक्सिस की फाइल को भी आप यहां से import कर सकते हैं बहुत सारी extension को यह support करता है different types के extension से आप data को import कर सकते हैं तो चले मैं आपको कुछ data import करके दिखाता हूँ जिसमें सबसे पहले हम जाएंगे first option पर from file के अंदर आप देखेंगे from workbook इस पर जैसी हम click करेंगे click करने के बाद हमारे सामने एक dialog box open होगा इस dialog box के अंदर जा करके हमें desktop को select करना है यानि जहां पर भी आपकी file पढ़ी हुई है उस file को यहाँ पर select कर लेंगे select करने के बाद मालिज़े मेरे पास एक file है conditional formatting के नाम से इस file को मैं यहाँ पर import कर लेता हूँ जैसी मैं इस file को यहाँ पर import करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे उस file की कर सकते हैं और इसे transform data पर भी click कर सकते हैं तो हम फिलाल इसे load पर click करेंगे load पर जैसे हम click करेंगे आप देखेंगे हमारी वो डेपल यहाँ पर represent हो चुक है तो चलिए इसके बाद और भी मैं कुछ options के थूँ आपको दिखाता हूँ कि किस तरह की से आप data को import कर सकते हैं तो चले जाए यह data tab के अंदर और यहाँ पर आपके देखेंगे आपके सामने एक option है from text csv का यानि आप चाहें तो किसी text file को भी इसमें import कर सकते हैं तो यहाँ पर आप click करिए click करने के बाद माली जा हमारे पास दो file है product की और एक मेरे पास new document की file है तो मैं आपर new text document को select करता हूँ simply say import पर click करता हूँ और import पर click करने के बाद आप देखेंगे इसके बाद और भी options के अंदर है जिसके अंदर आप web के थूझ कोई data import कर सकते है यानि कि internet का अगर कोई data है वो भी अगर आप import करना चाहते हैं तो Excel के अंदर ये feature add हो चुका है जिसके अंदर हम इसको import कर सकते हैं मैं आपको यह भी करके दिखा देता हूँ तो इसके लिए हम फ्रॉम वैपर जैसी क्लिक करेंगे तो हमारे सामने की URL का उप्शन आएगा बेसिक का और एडवांस का एडवांस के अंदर आपको आफिजारी इंफरमेशन खुझ से टाइप करनी होती है तो हम सिंपली बेसिक यूज़ करेंगे बेसिक के अंदर जाने के बाद हम सिंपली यहाँ पर उस URL को पेस्ट कर देंगे जो इस URL का डेटा मुझे यहाँ पर इंपोर्ट करना है तो सिंपली हमने माली जे एक साइट ओपन कर रखें यहाँ पर कोरोना वैरियस की तो इसको मैं आपर स्लैक करेंगे यहाँ पर इसको कॉपी करेंगे कॉपी करने के बाद यहाँ पर चले जाएंगे एकसल शीट के अंदर और एकसल शीट के अंदर जाने के बाद सिंपली हम इसे पेस्ट कर देंगे पेस्ट करने के बाद जैसे मैं आपर OK पर प्रेस करेंगे OK पर प्रेस करते हैं यह थोड़ा सा समय लेगा और डेटा हमारा ट्रांस्वर्म होना स्टार्ट हो जाएगा अब आप देखेंगे आपके सामने एक और विंटो यहाँ पर रिपरजेंट हो गई है यहाँ से अगर आप वैब वीo देखना चाते हैं तो वैब वीव पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह वैब्साइट का पूरा व्यू यहाँ पर दिखादेगा कि कॉन Ozड डीटा है आपने यहाँ पर इंपोर्ट किया है और simply आपको load पर click कर देना होगा जैसे आप load पर click करेंगे आपका पूरा का पूरा data यहाँ पर represent हो जाएगा यहाँ पर थोड़ी ची processing चल रहे है क्योंकि data काफी जादा large है थोड़ा download होने में समय ले रहा है तो यह पूरा का पूरा data इंटरनेट से copy होगा और आपके Excel sheet के अंदर automatically by default paste हो जाएगा paste होने के बाद आप इसको अपने हिसाब से use कर सकते हैं इस data को आप analyze कर सकते हैं अपने हिसाब से इसको manage कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा वो data पूरा का पूरा यहाँ पर import हो चुका है तो इसको आप अपने हिसाब से use कर सकते हैं इस content को आप अपने हिसाब से use कर सकते हैं तो चलिए इसके बाद और भी कौफी सारे options है जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम Excel की file को इसमें import कर सकते हैं और connection कर सकते हैं इसका अब आप देखेंगे हमारे सामने एक और option है recent sources का, इस source पर जैसे हम click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दिखाएगा कि आपने कितनी file को यहाँ पर add किया हुआ है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पर coronavirus का हमारे पाल data import है, example 1 की sheet import है, database की sheet import है, conditional formatting की sheet import है और text की file import यहाँ पर exiting connection का use, तो इसके लिए मैं freshly एक नई sheet ले लेता हूँ, new sheet लेने के बाद मैं चला जाता हूँ data type के अंदर और यहाँ पर exiting connection पर click करता हूँ, exiting connection पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक option हैगा browse for more का, browse for more पर जैसी आप click करेंगे, click करने के बाद एकसल के साथ link करना चाहते हैं, तो simply आपको करना का है, desktop पर select करना है, यानि जहाँ पर भी आपकी file है, उसको select कर ले रहा है, मालिजा हमने conditional formatting की file को वापस से select किया और यहाँ पर open कर दिया है, open करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने option है sheet 1, sheet 2, यानि किस का data आप import कर चाहते हैं, sheet 1 का या sheet 2 का, तो हम sheet 1 को select करके यहाँ पर ok करते हैं, इस format के अंदर आप से पूछा जा रहा है कि आप इस format को किस format में import करना चाहते हैं, जिसमें सबसे पहला option आप देखेंगे table का है, तूसरा pivot report का है, तीसरा pivot chart का है, चौथा only create connection का है, तो यहाँ पर हम simply table को use करेंगे, हम चाहते हैं कि जो भी हमारा data हो, वो table format के अंदर यहाँ पर represent हो, तो हम table को select करके, यहाँ पर ok प्रेस करेंगे, open करते ही आप देखेंगे, हमारा data यहाँ पर easily import हो चुका है, इस तरीके से और भी अगर किसी file को import करना है, तो same as it is, data tab में जा करके, exiting connection में जा करके, browse for more पो select करके, यहाँ से अपनी file की location को select कर लिजए, मालीजे, desktop पर हमने database के नाम से दूसरी file बनाई हुई है, हमने उसको select किया और यहाँ पर easily इसे import कर दिया, import करने के बाद यहाँ पर आपको simply ok प्रेस करना है, आपको जो भी चाहिए, यहाँ पाइवर table, पाइवर chart, तो इस तरीके से आप data को easily import कर सकते हैं, और सबसे बड़ी खास बात इसकी यह है कि आप जिस भी data को आप original file के अंदर changes करेंगे, वो यहाँ पर automatically update होता चला जागा, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर हम उस original file के अंदर कोई changes करते हैं, तो क्या इस file के ओपर कोई effect कर दिया, डिलीट करने के बाद मैं इस file को यहाँ पर control S करके save कर दिया, save करने के बाद अगर हम जाते हैं अपनी original file के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे वो file अभी तक update नहीं हुई है, तो इसको update करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप देखेंगे पर delete किया था, वो यहाँ पर automatically update हो चुका है, इसके बाद आप देखेंगे एक option आपके सामने है, query M connection का, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपकी query report और connection यहाँ पर आपके सामने show हो जाएगी, जिस data को आपने import किया है, जिस data को आपने correct किया है, वो connection यहाँ पर आपके सामन से आनी कि, जब भी original file के अंदर कोई भी data edit किया जाएगा, तो every 60 minute में यह by default automatically update हो जाए करेगा, इसको आपको select करके ok press कर देना है, अब आपको कुछ नहीं करना हर 60 minute पर यह automatically update हो जाए करेगा, यानि बार बार आपको refresh करने की ज़रूरत नहीं है, तो दोस्तों यही था हमार query connection का option और transform data का option यानि short end filter के बारे में, short end filter MS Excel का बहुत ही powerful option है, जिसका use किया जाता है किसी भी data को filter करने के लिए, analyze करने के लिए, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, short end filter का, जिसमें lowest to highest and highest to lowest, यानि किसी भी data को आप ascending में convert कर सकते हैं, या तो फिर आप उसे descending म convert कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, filter यहाँ पर लगाना होगा, filter लगाने के लिए यहाँ पर आप देखेंगे, एक button हमारे सामने नजर आएगा, इस वाले button पर जैसी हम click करेंगे, तो click करते ही, यहाँ पर आपके सामने filter लग जाएगा, या तो आप इस तरी तो हमारा जो data था वो देखेंगे, आप descending में convert हो गया, यहाँ पर हमारा roll number 1 था, तो यहाँ पर आप देखेंगे, नीचे की तरफ हमारा 1, 2, 3, 4 से descending में convert हो गया, इसको वापस से अगर आपको ascending में convert करना है, तो यहाँ पर click करके, वापस से आप smallest tool adjust कर सकते हैं, तो वापस data को filter कर सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, हमने एक data लिया हुआ है, जिसके अंदर हमने कुछ colors का use किया हुआ है, तो मैं colors के हिसाब से filter करना चाहता हूँ, तो उसको किस तरीके से कर सकते हैं, इसके लिए पूरी data को एक बार select करना चाहते हैं, या जिस data पर sorting का use करना च चाहते हैं, या इतने ही data को आपको filter करना है, या और भी कोई data है जिसको आप filter करना चाहते हैं, तो वो आप filter कर सकते हैं, इसके बाद आपके सामने next option है, continue with the current selection, यानि जो हमने selection किया हुआ है, हमें सिर्फ इतना ही filter करना है, तो हमने यहाँ पर second option को select किया, और यहाँ पर sort sort पर जैसे हम click करेंगे, आप देखेंगे, हमारे सामने एक box open हो जाएगा, box के अंदर आप देखेंगे, जो हमारा history का tap था, वो यहाँ पर show हो जाएगा, अब यहाँ पर आप देखेंगे, cell color show हो रहा है, value show हो रहा है, font color show हो रहा है, conditional formatting icon show हो रहा है, यानि इतने type से आप इस यह यलो color, यलो color को मैं चाहता हूँ, यह तो यहाँ पर bottom को अटा करके हमने ले लिए on top, और जैसी मैं यहाँ पर ok पर press करूँगा, आप देखेंगे, yellow color हमारा top पर represent हो जाएगा, same इसी तरीके से आप और भी colors को मैं यहाँ पर manage कर सकते हैं, और भी colors को आप यहाँ पर sorting कर स चाहिए, और यहाँ से आपको अपनी condition select करनी है, कि sorting आप किसमें करना चाहते हैं, और यहाँ से हमने select कर लिए on bottom, और जैसी मैं ok प्रेस करूँगा, आप देखेंगे, यह color हमारा bottom में convert हो गया, यानि bottom में represent हो गया, तो इस तरीके से आप sort and filter का use कर सकते हैं, इसके बाद यह अपने ascending का, descending का use किया, या फिर हमने किसी data को यहाँ से unhite कर दिया, जैसे मालीजा हमने यहाँ से 1 और 2 का data select किया, और ok कर दिया, तो हमारे सामने सिफ 2 बंदों का ही data represent हो रहा है, जैसे मैं यहाँ पर clear पर click करूँगा, तो हमारा पूरा पूरा filter जो भी तरह हमने लगाया जाते हैं इस grade वाले option पर, grade वाले option पर जाने के बाद हमने select all पर से tick हटा दिया और यहाँ पर हमने a, b को हमने select किया और यहाँ पर press कर दिया और यहाँ पर जो data हमारा show हो रहा है, a, c, b, तीनों ही show हो रहा है, यानि कि इस वाली condition को मैं फिर से reply करना चाहता हूँ, यानि जो भी हमने condition लगाई हुई है, उसको वापस से reply करना है, तो उसके लिए जैसे आप reply पर click करेंगे, तो click करते ही जो भी हमने condition लगाई थी, उसके data को particular copy करके paste करने का काम करता है, जैसे मालीजे example के लिए, यहाँ पर हमने data लिया हुआ है, जिसके इंदर हमने कुछ roll numbers, नाम, Hindi, English के marks लिये हुए है, और हमने उसी heading को यहाँ पर copy करके दो बार paste किया हुए, मालीजे आपको एक condition दी जाती है, कि history के marks में से, जिसके भी marks 80 से above हैं, उनका data आपको अलग से copy करके paste करना है, तो अगर आपके पास यह बहुत बड़ा data होगा, तो उसको copy करके paste करने में आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, filter अगर आप करेंगे तो filter करने में भी आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, तो इसके लिए हम use क करेंगे advanced filter का जैसे माल लीजे history में से मुझे 80 से above जितने भी marks हैं उनका data अलग से निकाल करके उसको paste करना है तो उसको किस तरीके से हम filter कर सकते हैं उसके लिए हम यहाँ पर use करेंगे advanced filter का तो इसके लिए हम चले जाते है history वाले कॉलंबर और यहाँ पर condition अपनी use करते है greater than is equal to 80 इसके बाद हम प्रेस करेंगे enter एंटर प्रेस करने के बाद आपको data को पूरा slack करने के बाद advanced वाले option पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने सबसे पहला option है filter the list in place यानि जो भी हमारा data है वो इस data में से filter होना चाहिए इसके बाद हम यहाँ पर second वाले option के अंदर second वाले cell के अंदर हम range लेंगे किसकी इस पूरे data की यानि जो भी हमने criteria range ली है जो भी हमने condition अपनी लगाई है और उसके बाद copy पर click करने दोस्तो यही था filter का option अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा data tool में सबसे पहरा option आपको दिखाए देगा text to column का text to column क्या काम करता है जैसे माल लीजिए हमारे पास यहाँ पर कुछ नाम है नमन कुमार यादव इसी तरीके से अमन के बाद कॉमा है उसके बाद space है उसके बाद कमल है फिर से कॉमा है space है दीपक है फिर से कॉमा है space और आदित्या है तो इसको हम चाहते हैं कि जैसे नमन, कुमार, यादर है यह अलग-अलग cell के अंदर डिवाइड हो जाए इसी तरीके से अमन हमारा अलग cell में आ जाए, कमल अलग cell में आ जाए, दीपक अलग cell में आ जाए अगर आपके पास कुछ इस तरीके का data है जिसमें आपके जो नाम है वो mix-up लिखे हुए है और उसको आप अलग-अलग cell के अंदर divide करना चाहते हैं तो text to column की मदद से आप इसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो चलिए मैं इसे करके दिखाता हूँ इसके लिए आपको सबसे पहले करना का है इस cell पर click करना है इस cell पर click करने के बाद यहाँ पर text to column पर click करना है text to column पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे fixed width और delimited का एक option आपके सामने नज़र आएगा तो इसमें से सबसे पहले हम select करेंगे delimited को delimited को select करने के बाद यहां से आप इसे next करेंगे next करने के बाद आप आप देखेंगे यहां पर आपके सामने काफी साथ options नज़र आ रहे हैं जिसमें से आप जो भी चीज को देखेंगे आपका जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगा नेक्स करेंगे नेक्स करने के बाद डेस्टिनेशन के अंदर आपको क्या करना है उस जगह की रेंज देनी है जहां पर आप डेटा को लेना चाहते हैं तो यहां पर हम पीक कॉलम को स्लेक कर लेते हैं और यहां पर हम सिंपली फिनिश कर देते हैं चैसे हमने फिनिश की आप देखेंगे हमारा जो डेटा था वो अलगरा एक सेल के अंदर डिवाइट हो गया सेम इसी तरीके से आप अमन, कमल, दीपक और आदेत्या को और इसके कॉमा को किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं मैं वो तरीका आपको बताता हूँ उसके लिए भी आपको simple cell को select करना है text to column पर click करना है यहां से वापस से आना है delimited के अंदर और यहां पर next को click करना है next पर आने के बाद आप देखेंगे हमें remove क्या करना है एक तो space को remove करना है और दूसरा हमें remove करना है comma को तो हम दोनों को select करेंगे अगर आप comma को यहां पर select नहीं करते हैं तो आप देखेंगे यहां पर आपके सामने comma भी represent होगा यानि आपके नाम के साथ कॉमा भी शोड़ होगा तो यहाँ पर आप कॉमा को select कर लिजे ताकि कॉमा आपका ना आए और इसके बाद आपको करना का है simple next पर click करना है और next पर click करना के बाद आपको destination देना है और destination हमने दे दिया यहाँ पर इस cell का और इसके बाद हमने simple कर दिया finish finish करते ही आप देखेंगे आपका data यहाँ पर divide हो गया सेम इसी तरीके से अब आप देखेंगे हमारे पास दीपक कुमार परशाद है जिसके बीच में कोई भी space नहीं है आप इसको किस तरीके सरी move किया जाता है वो भी देख लीजिए देटा को हम बापास से select करेंगे text to column को select करेंगे यहाँ से fixed को select करेंगे और यहाँ से next करेंगे यहाँ से आपको क्या करना है simple click करना है जहाँ से आपको इसको divide करना है वहाँ से यहाँ पर भी click कर देना है जहां से आप इसे divide करना चाहते है और simple आपको यहाँ पर next करना है destination के अंदर आपको cell का address देना है तो cell का address हमारा यह है जहाँ पर हमें divide होकर के data चाहिए finish करेंगे, आपका data यहाँ से divide हो चुका है तो यहाँ देखें हमने डीपक की जगा पर हमने के को भी cut कर दिया है तो के हमारा यहाँ पर represent हो गया तो इस तरीके से आप data को divide कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें नाइरा की यहाँ पर आप देखेंगे नाइरा एडरेट एबिसी.com है यहाँ पर कुछी website का link भी दिया हुआ है और हमें इसे remove करना है तो इसे हम किस तरीके से करेंगे data को select करेंगे same text to column को select करेंगे और यहाँ से आपको जाना है delimited के अंदर और यहाँ पर करना है simple next next करने के बाद यहाँ पर आपको select करना है तो इस तरीके से आप text to column का use कर सकते है इसके बाद आप देखेंगे flash fill का option है जिसका use किस तरीके से किया जाता है तो इसके लिए हम चले जाते next sheet पर next sheet पर जाने की बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ नाम लिखे हुए है जिसमें हमें लिखा हुए अमन पांडे, दीपक यादा, कमल मिश्रा, संदीप त्रिपाठी और अनंद मिश्रा तो इन सभी को हमें क्या करना है divide करना है किस से first name को अलग करना है और last name को अलग करना है तो इसको किस तरीके से कर सकते हैं इसके लिए simple सबसे पहले आपको क्या करना होगा first वाले cell में आपको बताना होगा कि आप इसे किस तरीके से divide करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर लिख दिया अमन और इसके बाद यहाँ पर हमने लिख दिया पांडे simple करना क्या है simple first name को select करना है और यहाँ पर आपको जाना है flash fill पर जैसे flash fill पर आप क्लिक करेंगे वो automatically इस data को divide करके in Excel पर represent करा देगा इसी तरीके से यहाँ पर आपको select करना है और simple flash fill पर click कर देना है तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका data जो surname था वो यहाँ पर represent हो चुका है तो इस तरीके से आप flash fill का use कर सकते है flash fill से आप अपने surname को और अपने नाम को अलग-अलग column में divide कर सकते है तो यह दोनों ही option बहुत ही काम के options है इसके बाद आप आप देखेंगे एक option आपके सामने नज़र आएगा remove duplicates का duplicates का मतलब अगर को इब नाम duplicate यहाँ पर लिखा होगा तो उसे आप किस तरीके से remove कर सकते है तो मालिचे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यादव और यादव को मैं क्या करना चाहता हूँ एक यादव को delete करना चाहता हूँ एक यादव को remove करना चाहता हूँ यहां पर नहीं चाहता तो डीटा को यहां पर select करूंगा और यहां पर select करूंगा remove duplicate पर remove duplicate को select करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा expand the selection कि आप अपने selection को expand करना चाहते हैं और दूसरा option आपके सामने नजर आएगा continue with the current selection यानि जो selection हमने लिया हुआ है आप उसी पर continue करना चाहते हैं तो यहां पर second option को select करेंगे और यहां पर remove duplicate को select करेंगे और यहां पर यहां आपके सामने दिखा रहा है last column में यानि last name में आपका data है जो duplicate है तो उसे हम क्या करेंगे remove करेंगे और जैसी हो के प्रेस करेंगे आप देखेंगे एक याद हो यहां से remove हो चुका है तो इस तरीके से आप अपने data को remove कर सकते हैं यानि duplicate data चाहिए नमबर हो चाहिए आलफबेट हो आप उसे easy तरीके से remove कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं यहां से data validation की तो data validation बहुत ही काम का function है data validation का use किस तरीके से किया जाता है वो मैं आपको clear करके दिखाता हूँ जैसे माल लीजे हमें एक area यहां पर select किया और data validation को पर click किया data validation पर click कर दे के बाद यहां से हमें select करना है wall number list के बारे में date time के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ अगर आपने वो video नहीं देखी है तो link के description में आपको वो video मिल जाएंगी वहां से आप इसे देख सकते हैं तो यहां से हमें करना का है simple wall number को select करना है और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारी different types की conditions आपके सामने show होंगी जैसे between है not between है equal greater than less than बहुत सारी conditions है तो यहां पर हम ले लेते हैं between को कि between में हमने यहां पर minimum value डाल दी like हमने दे दिया 30 और maximum value हमने दे दिया like 100 और इसके बाद हमने यहां पर input message में क्या type किया like title में हम दे देते हैं not be used और इसके बाद यहां नीचे input message में हम दे देते है only 30 to 100 इसके बाद यहां errors के अंदर आप कोई error भी लगा सकते हैं जैसे stop का warning का या फिर informations का तो यहां पर हम लिए लिए stop और यहां title में दे देते है stop और यहां पर अगर आप जो भी message लिखना चाहते हैं मैंने तो भी message यहां पर type कर दिया वह message में show कराना चाहता हूँ कि अगर कोई इसमें information गलत डाले तो इसको यह message शो हो इसके बाद हम यहांपर simple प्रेस करेंगे okay प्रेस करने के बाद आप आप देखेंगे यह message हमारा simple इस cell में show हो रहा है तो हमारा पूरा का पूरा data जो पहले से ही type था वो यहांपर शो अप हो गया है इन इस circle में show हो गया अर सके बाद करते कर अगर अगर आप करने की कोशिश करेंगे तो तो इसके बाद अगर आप इस से remove करना चाहते He Wisdom पर सिंपर क्लेक करके इस circle को यहां से easily remove कर सकते हैं तो remove circle पर clear validation circle पर click करेंगे तो यहां से आपका जो clear validation circle था वो यहां से remove हो जाएगा अगर आप इसकी पूरी condition को यहां से remove करना चाहते हैं तो data को पूरा select करिए जहां तक आपने condition लगाई थी और उसके बाद data validation पर click करिए yes करिए और यहां पर clear all का एक option आएगा इसको select करके आप यहां पर जैसी ok press करेंगे तो हमारी वो condition यहां पर clear हो चुकी है अब यहां पर जो भी value आप type करेंगे वो यहां पर acceptable हो जाएगी तो इस तरीके से आप data validation का यूज कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं consolidate की consolidate बहुत ही बैतरीन function MSXL का इसका use किस तरीके से किया जाता है यह हमारी बहुत सारे काम को easy कर देता है जैसे कि माल लीजे हम इस तीनों values का plus करना चाहते है minus करना चाहते है by use करना चाहते है तो इसके लिए यहाँ पर refers TO करते ही आप देखेंगे इन सभी का डोटल यहाँ Camp के सामने represent हो गया इसी तरीके सा अगर आप इसको multiply करना चाहते हैं तो consolidate पर click करिए और यहाँ पर आप select कर लिजे product का formula और जैसे आप इसे ok press करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो data था यहाँ पर multiply हो करके represent हो गया इसी तरीके सा अगर कोई और formula आप use करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको फार्मुला को change करना होगा जैसे मैं ले लेता हूं maximum और यहाँ पर जैसी में ok press करूंगा तो आप देखेंगे maximum value यहाँ पर represent हो चुकी है दूसरा फाइदा इसका यह होता है कि जो भी data हमारा यहाँ पर शो होता है उसका formula यहाँ पर शो नहीं होता यानि कि उसका फार्मुला यहाँ पर represent नहीं होता है वह simple value में हमारे सामने represent होती है तो इस तरीके से आप consolidate का यूज कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ से relationship की relationship का किस तरीके से use किया जाता है तो उसके लिए आपको जाना है relationship वाले tab पर यहाँ पर हमें पहले से ही कुछ tables बनाई होई है और इस table को हमें करना है simple select करके table में convert कर देना है उसी तरीके से दूसरे data को भी आपको select करना है और इसको भी table में convert कर देना है control T की मदद से अब देनों ही data हमारा table में convert हो चुका है अब हमें करना का है simple जाना है insert tab के अंदर और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने का option हैगा पाइबोट table का पाइबोट table पर जैसी आप click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने और उसके बाद आपको जा रहा है data data राप के अंदर जाना के बाद यहाँ से आपको select करना होगा relationship relationship को select करने के बाद यहां पर आप देखेंगे आपके सामने एक new option आएगा इसको select करना है इसको select करने के बाद आपको एक जीज का ध्यान लखना है कि दोनों ही table में कोई एक चीज common होनी चाहिए जैसे हमाल लिजे यहाँ पर अमन कमल दीपक अधित्या पंकज है तो दोनों ही चीज common है कुसी एक चीज को common आप रख सकते हैं इसके इंदर तो यहाँ पर हम रखेंगे first name को और यहाँ पर आपको select करने अपनी करने के बाद आप को जाना है inside tab के अंदर चानाकी बार पर आपको select करना ही और यहाँ पर फिकशल तो तो में जएवा बेंक निम्स को देखना चाये रिजल्ट को, यहां से सामने और यह अंगर rester को जाएगा . यहां से पड्स का presentation प्रेजिनेशन चाहते हैं तो यहां पर शलीद blue कर सकते हैा तो basically इसका use किया जाता है दो tables को आपस में merge करके उसकी private table बनाने के लिए तो दो tables को आप merge करके private table बना सकते हैं और उसके बाद अगर आप चाहें तो result को आप divide कर सकते हैं values के अंदर बेज सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका data private table में यहाँ पर represent हो जाएगा लेकिन यह बहुत ही बड़े काम करता है basically scenario manager वो company यूज करती है जो product का manufacturing करते है यह उसका production करती है आप यहाँ पर example के तोर पर देखेंगे हमारे पास कुछ items है और उनके price list है और यह जो price list है वो current price list है जो future में कभी भी change हो सकती है या तो इसका amount increase हो सकता है या तो इसका amount decrease हो सकता है तो अब हम लोग अपनी जो total sale का price है या अपने box के ओपर या जो भी हम manufacturing कर रहे हैं उस item की उस item के box के ओपर ऐसा कौन सा rate print करें या तो price बढ़े या गटे इससे हमारे sale price के ओपर कोई भी effect ना पढ़े आप देखेंगे ज PCB item के ओपर अगर कोई price print होता है तो वो कभी घटा बढ़ता नहीं है बेसक उसके raw material का rate यहाँ पर बढ़े हो गटे लेकिन उसका actual price होता है वो same price रहता है amount को हम increase है decrease कर सकते हैं अब यहाँ पर बार बार हम अपने sale price को change नहीं कर सकते हैं इस वज़े से हमें एक scenario त्यार करें से हम लोग अपने actual sale price को यहाँ पर define करेंगे कि हमारा sale price क्या होना चाहिए आप देखेंगे हमने इस अभी raw material को plus किया हुआ है यानि इसके जितने भी amounts है उसको हमने यहाँ पर plus किया हुआ है total किया हुआ है तो इसका total cost आ रही है हमारी 12,500 की आ रही है यानि मान लिज़े हम एक CPU manufacture कर रहे है उस manufacturing के अंदर हमारी जो costing आ रही है वो costing अगर हम उसे include करते हैं तो वो 12,500 रुपे की costing आ रही है जिसके ओपर हमने 10% का profit अपना add किया हुआ है 1250 रुपे इसका total amount बन गया वो 13,750 रुपे बन गया अब हम इसे किस rate में sale करें जिससे future में हमें कभी loss नहीं हो तो यह चीज आप किस तरह से कर सकते हैं मैं इसकी complete वीडियो आपको बताने वाला हूँ तो बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आ है तो चैनल को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं simple सबसे पहले आपको एक table create कर लेनी है जो भी manufacturing आप कर रहे है जिस भी item की manufacturing कर रहे है उस raw material को यहाँ पर लिख लेना है और उसके prices लिख लेने है और उसका total यहाँ पर amount आपको लिख लेना है अब यहाँ पर आप देखेंगे हमें 10% profit भी add किया हुआ है इस rate के ऊपर और उस आपको जाना अगा what if analysis के अंदर आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने ओक को आप्षण आ जाएगा what if analysis आपको यहाँ पर click करना होगा इस पर click करने के बाद आपके सामने के औक option आ घाईगा scenario manager का तो इस वाले option पर pres侪र आपको click कर देना है scenario manager पर जब आप क्लिक करेंग तो सबसे पहले हम लोग इस add पर click कर लेते हैं, click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box और open हो जाएगा इस तरीके से, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना scenario का नाम दे देना है, जैसे मैं यहाँ पर दे देता हूँ minimum price, और इसके बाद यहाँ पर मैं इसे क करने की बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open हो जाएगा, यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने sell address और amount यहाँ पर show हो गया, अब इसके इंतरा हमें करना क्या है, मालीजे future में, जो अभी हमें item 1250 रुपे का मिल रहा है, यह 1250 से घट करके मालीजे 12 रुपे हो सकता है, यानि इतना तो हम अंदाजा लगा ही सकते हैं कि किस चीज की value कितनी जादा कम हो सकती है, किस चीज की value कितनी जादा बढ़ सकती है, अब यह जो 1250 रुपे का हमें item मिल रहा है, इसा तो होगा नहीं कि 1000 रुपे में मिलने लग जाएगा, 10, 20, 50 रुपे कम हो सकते हैं, maximum to maximum 50 रुपे कम हो सकते हैं, इससे जादा कम नहीं होगा, इतना हमें अंदाजा होता है, तो उस अंदाज है कि साफसे हम यहाँ पर अपने rate को define कर लेंगे, तो चलिए इस rate को define कर लेते हैं, हम यहाँ पर type कर लेते हैं, 1250 की जगा 1200 रुपे, और इसके बाद यहाँ पर 3000 की 900 रुपे, यानि यह हमारी minimum value थी, minimum value को हम यहाँ पर क्या करेंगे, add करा देंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने एक add का option होगा, इस add वाले option पर आपको click करना है, add पर click करने के बाद आपके सामने फिर से एक dialogue box open होगा, और यहाँ पर आप दूसरा नाम लिखें यहाँ पर सामने तो यहाँ पर maximum cost लिख देते हैं, कि future में हमारी ये value कितनी जादा improve हो सकती है, तो इतना तो अंदाजा हम इसमें भी लगा सकते हैं, कि यह add से add तेरा सो या चौदा सो रुपे है, इस से जादा highest नहीं हो सकती, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी उसी आप 50 है, तो इसकी हमने ले लिया 3300 रुपे, यहाँ पर 950 है, तो हमने ले लिया 1050 रुपे और इसके बाद आपने इसको कर दिया यहाँ पर, ओके अब आपको करना है, ध्यान रखना है, आपको add पर click नहीं करना, आपको करना है, ओके पर click जैसे आपKे आपके सामने mamy minimum औ यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामरे दो options आ रहे हैं सबसे पहला है scenario summary और दूसरा है scenario table यानि कि अगर आप pivot table तयार करना चाहते है scenario का तो यहाँ पर second option को select करके यहाँ पर ok कर देंगे और अगर आपको scenario सिर्फ summary चाहिए तो यहाँ पर हम summary को select करके ok करेंगे तो फिलाल हम summary चाहिए हम summary देखना चाहते है यहाँ पर हम summary को select करेंगे और यहाँ पर हम इसे कर देंगे ok लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान डखना होगा जब आप इसे ok करेंगे तो यहाँ पर यह जो add seven value आ रही है यहाँ पर आपका यह total का address होना चाहिए यहाँ पर यह हमने लिया हुआ है यह sell address यहाँ पर होना चाहिए तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम simply एक बार click कर देते हैं इसने उसका sell address यहाँ पर ले लिया और इसे हम कर देंगे ok ok करने के बाद आप देखेंगे हमारी scenario यहाँ पर तयार हो चुकी है इसको थोड़ा सा zoom करके आपको दिखा देता हूँ अब देखेंगे यहाँ पर हमारी जो current value है वो यहाँ पर आ गई 12,500 रुपे minimum price यानि कल को अगर यह rate गटेगा तो 12,100 रुपे तक जा करके गिरेगा और कल को अगर हद से हद rate यह बढ़ेगा तो 13,000 रुपे पर जा करके गिरेगा तो 13,000 रुपे हमारा last maximum rate होगा इस maximum rate के ऊपर हम लोग अपना 10% का profit अट करेंगे और उसके बाद जा करके हम अपने price को print कर सकते हैं तो हम पहली वाली शीट पर चले जाते हैं वापस और यहां पर जाने के बाद माली जे हमारी जो value थी वो 13,000 रुपे आई है जिसके ओपर हमारा 10% का profit है और इसके बाद इसकी जो total cost बनेगी वो बनेगी हमारी is equal to इन दोनों को हम आपस में into कर देते हैं multiply कर देते हैं तो 13,000 रुपे हमारी total आपकी cost आ गई profit की आप आपका जो भी price है यानि 13,000 रुपे को पर हम क्या करेंगे is equal to 13,000 रुपे में हम plus कर देंगे इस profit को तो हमारी जो value आएगी वो 14,300 रुपे यानि 14,300 रुपे हम यहां पर rate को प्रिंट कर सकते हैं तो यही था हमारा scenario manager आपको यह चीज और दिखा देता हूँ यहां पर आप देखेंगे जब भी हम scenario की समरी देखेंगे तो यहां पर हमारे सामने sell के addresses शो हो रहे हैं जो की hashtag में हमारे सामने show हो रहे हैं अब यहां पर आपको criteria name change करना होगा यानि यहां पर जैसे हमने click किया तो यहां पर आप देखेंगे इसका जो sell का address है वो D7 है तो D7 की जगह हम लोगो को करना क्या है D7 की जगह हम लोगो को रखते हैं यहां पर cabinet यानि हम D7 की जगह क्या रखेंगे यहां पर cabinet इस sell के address को वो automatic cabinet समझेगा और वहां पर हमारे सामने summary के अंदर cabinet शो हो जाएगा तो चलिए इसको मैं एक पर practically use करके आपको दिखा देता हूँ तो इसके लिए आपको करना क्या है simply इस sell पर click करके रखना है यानि 1200 जिसमें आपका amount है 1250 का इसके हमने click करके रखना है और यहां पर हम इसके sell address को नाम द देना है SMPS, enter paste करना है और इसके बाद यहां पर इसको नाम दे देना है motherboard और इसके बाद यहां पर इसको click करके नाम दे देंगे हम लोग RAM और यहां पर हम इसका नाम दे देते है HDD यानि Arctic Stripe तो इसके complete होने के बाद अब हम आपको करना क्या है फिर से हमें scenario तयार करनी होगी तो हम फिर से scenario तयार करके देखते हैं आपको करना है simple cell के address को select करके रखना है data type के अंदर जाना है data type के अंदर जाने के बाद आपको वापस से vertex analysis में जाना है यहां से आपको scenario manager को फिर से select करना है और select करने के बाद same उसी तरीके से हम लोग cost इसको add करेंगे तो यहां पर हम उसे पहले हमने जो add किया था हुआ से delete कर देते हैं delete करने के बाद फिर से हम एक नई sheet तियार करेंगे add करेंगे यहां पर हमने दे दिया minimum cost क्या होगी इसकी हमने इसको ok किया ok करने के बाद यहां पर हम दे दे जैसे minimum cost हमारी क्या थी अप अपने हिसाब से जो भी value type करना चा एसो यहां पर हम अमने कर दिया इसको खेंज उसके कर लिया ऊंपर आप нез pais classical क Cartman कर लेते हैं जैसे हमने थैप कर लियाuating त्यen oh इसके बाद हम लेते हैं यहां पर बतिससो पे पर यहां पर ले ले लीते हैं बोगिस यहां यहाँ पर ले लेते हैं हम लो 3300 रुपे यहाँ पर ले लेते हैं हम लो 1500 रुपे यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर minimum cost और maximum cost दोनों यहाँ पर show हो गई अब आपको simply करना का है summary पर click करना है यहाँ पर आपको total range select करके रखना है इस बात का आपको ध्यार रखना है कि यहाँ पर यह range select होनी चाहिए जब आप summary create करेंगे तो पर इसके बाद आपको simple ok कर देना है ok करने के बाद आप देखेंगे आपकी यहाँ पर current value त्यार हो चुकी है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके cell का नाम भी यहाँ चेंच हो चुका है याँ आपके cell का जो नाम था वो हट करके यहाँ पर जो आपने item का नेम दिया था वो item नेम यहाँ पर show हो चुका है उसी हिसाब से आपकी current value यहाँ पर show हो गई, minimum cost यहाँ पर show हो गई और maximum cost यहाँ पर show हो गई तो इसी को कहा जाता है scenario manager MS Excel में गोलसिक का जो feature है वो बहुत ही बैतरीन feature है जिसका use किया जाता है किसी भी target को complete करने के लिए जैसे example के लिए आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ data लिया हुआ है जिसके इंदर हमने कुछ price list को add किया हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे plastic का जो price है 1000 है, power का जो price है वो 500 है PVC का price हमने mention नहीं किया हुआ है, labor का charges हमने 400 mention किया हुआ है इन सभी को जब हम total करेंगे तो यहाँ पर जो हमारा answer आएगा, वो 1900 रुपे का आएगा इस पर हमने sum का formula यूज किया हुआ है, अब मेरा जो target है, वो target है 25 रुपे का, यानि मैं चाहता हूँ data app के अंदर आपको जा रहा है, what if analysis और यहाँ पर आपको जा रहा है, goal seek option के उपर goal seek option पर जैसी आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, हमारा जो set cell value है, वो यहाँ पर select हो चुकी है यानि यहाँ पर जो भी value है, वो input हो जाए, और यहाँ पर हमारा जो data है, वो 25 रुपे शो हो जाना चाहिए, जैसे हमें यहाँ पर ok पर press करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमारी value 600 add हो चुकी है, और यहाँ पर हमारा जो target था, वो complete हो चुका है इसी तरीके से अगर आप इस target को change करना चाहते हैं, जैसे माल लीजे, मैं आपर target अपना रखना चाहता हूँ अठारा सो रुपे जिस तरीके से हमने यहाँ पर plus किया था, उसी तरीके से यहाँ पर data हमारा minus भी हो जाएगा तो इसके लिए क्या करना है आपको, सेम उसी तरीके से total को select करके रखना है what if analysis के अंदर जाना है, यहाँ से आपको goal 6 select करना है total value आपको select करनी है, two value के अंदर हम value अपनी डाल देते हैं कि हमें कितनी value चाहिए, तो हम देते हैं यहाँ पर 1800 उसके बाद by changing cell हमारा क्या होना चाहिए, मालजी हम plastic में change करना चाहते है plastic को हमने select किया और जैसे हमें आपर ok press करेंगे तो यहाँ पर value हमारी decrease हो जाएगी और हमारा जो answer था वो यहाँ पर manage हो जाएगा तो इस तरीके से आप goal 6 option का use कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो है data table का तो data table के लिए आपको करना कहा है, simple एक blank sheet पर चले जाना है और यहाँ पर आप अपनी table create कर सकते हैं सबसे पहले हम लोग लिखते हैं 1, 1, 1 तीन बार आपको 1 लिखना है और तीसरे वाले 1 से आपको नीचे की तरफ draw कर देना है यानि drag कर देना है data को और यहाँ पर इस option पर click करके fill series पर click कर देना है यहाँ पर आपको जो value रखनी है वो 10 तक रखनी है 11 को हम delete कर देते हैं इसके बाद आपको इस वाले 1 को यानि तीसरे वाले 1 को फिर से select करना है और यहाँ से आप इसे जितना ले जाना चाहें उतना ले जा सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर इसको भी fill series कर देना है यानि जितनी आप table बनाना चाहते हैं उतना आप इसे drag कर सकते हैं drag करने के बाद आपको क्या करना है इस तीसरे वाले 1 पर click करना है simply और is equal to का use करना है is equal to use करने के बाद आपको पहले वाले 1 को select करना है और multiply करना है दूसरे वाले 1 से और इसके बाद test कर दिना है enter 1 into 1 अगर हुआ तो यहाँ पर जो answer आएगा 1 ही आएगा याणि 1 into 1 1 ही होता है और इसके बाद अब आपको क्या करना है पूरा का पूरा डेटा इस तरीके से select कर लेना है उपर के दोनो 1 को छोड़ कर अब यह पूरा का पूरा डेटा हमारा select हो चुका है select होने के बाद आपको फिर से जा रहा है इसी option पर यानि कि what if analysis के उपर और यहाँ पर आपको select करना है data table data table को select करने के बाद यहाँ पर आप row input cell को select करेंगे यानि पहले वाले one को select करेंगे और यहाँ पर column को select करेंगे और यहाँ पर जैसी आप यहाँ पर ok press करेंगे तो आप देखेंगे आपकी table यहाँ पर generate हो चुकी है यानि 212, 224, यह आप जितनी ज़्यादा टेबल बनाना चाहें, उतनी टेबल आप यहाँ पर create कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप use कर सकते हैं, डेटा टेबल का, इसके बाद का जो हमारा next option है, वो है forecast sheet, forecast sheet का जो use किया जाता है, वो use किया जाता है, किसी भी data के future को पता करने क लिए, जैसे माल लीजे, हमारे पास कुछ database है, जिसमें हमने कुछ monthly sales को define किया हुआ है, जैसे January की अगर हम sale देखें, तो January की हमारी की sale है, February की sale है, March की sale है, इस तरीके से हमने sales define की हुई है, यहाँ पर 6 July की जो हमारी sale है, वो नहीं है, उसका data हमारे पास नहीं है, इसी तरी लिए, जैसे हम create करेंगे, यानि हमारे future में हमें loss होगा, या profit होगा, या इसी जिस तरीके से हमारे database बना हुआ है, या जिस तरीके से हमारे data loss में जा रहा है, या profit में जा रहा है, ये आपको एक graph बना कर के दे देगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा, कि अगर आपकी value increase तो कितनी increase हो सकती है और अगर decrease होगी तो कितनी ज्यादा decrease हो सकती है और अगर manually चलेगी तो कितनी ज्यादा manual चल सकती है तो इसके लिए हम पूरी data को एक बार select कर लेते हैं आगे आने वाला जो future है हमारा, वो सीधे जाएगा, या उपर growth करेगा, और उपर growth करेगा तो कितना growth कर सकता है, और decrease करेगा तो कितना ज़्यादा degrees कर सकता है, तो इस तरीके से आप इसकी forecast create कर सकते हैं, forecast sheet create कर सकते हैं, आपको जाना हुआ data type के अंदर, और यहाँ पर आप द MIS report के अंदर इसका ज़्यादा यूज किया जाता है, MIS की full form होती है management information system, जब भी हम छोटे से छोटे डेटा को इकठा करते हैं, और एक बड़ा डेटा बनाते हैं, और उस डेटा को अगर हम अपने officers के सामने या management के सामने represent करते हैं, तो उसको represent करने के लिए हमें बहुत ही officers को analyze करने के लिए, तो चलिए एक एक करके हम इन सभी options का use समझते हैं, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए, तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, सबसे पहला feature है हमारा group का, group का feature हम कभी use करते हैं जिसमें हमने कुछ mouse लिया हुआ है, keyboards लिया हुआ है, UPS, SMPS और HP printers लिया हुआ है, मालीजे हम जो mouse है, mouse का अलग से group create करना चाहते हैं, तो इसको हमें select करना होगा, group को आप row wise, column wise दोनों तरीके से कर सकते हैं, तो फिलाल हम row wise करके देखते हैं, हमने group को select किया, यानि हमने mouse की group को select कर लिया है, यानि जितना भी mouse का हमारा data था हमने उसे select कर लिया है, select करने के बाद आपको simply group पर जाकर क्लिक कर देना होगा, click करने के बाद आपके सामने एक option आएगा, row का और column का, आप इसे किस तरीके से group करना चाहते हैं, row wise या column wise तो हमने ले लिया row और simply आपको ok पर press कर देना है, जैसी आप ok प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर minus का निशान शो हो जाएगा, इस minus के निशान पर जैसी आप क्लिक करेंगे तो आपका जो data था हो हाइड हो जाएगा, यानि जितना भी mouse का data था, वो यहाँ पर आपका हाइड हो तो हम पूरे के पूरी data को वापस से select करते हैं और उसकी बाद वापस से group पर click कर देते हैं, और यहाँ पर ok प्रेस कर देते हैं, अब आप देखेंगे जैसी आप minus पर click करेंगे, आपका data यहाँ पर hide हो जाएगा, और plus पर click करेंगे तो वापस देटा यहाँ पर show हो इसके बाद हम और भी डेटा को ग्रुप यान ग्रुप कर सकते हैं जैसे वाली जी हमने UPS को स्लेक किया और UPS को स्लेक करने के बाद यहाँ पर हमने ग्रुप पर स्लेक किया और ग्रुप को स्लेक करके यहाँ पर OK कर दिया तो इस तरीके से आप अपने डेटा को show करा सकते हैं और height करा सकते हैं इसके बाद आपको इसे clear करना है यानि जो भी आपने group या ungroup किया हुआ है उसे clear करना चाते हैं तो पूरी data को आपको select करना होगा select करने के बाद आपको जाना होगा outline के उपर, ungroup के उपर और यहाँ पर आपको clear outline पर click कर देना होगा जैसे आप clear outline पर click करेंगे आपका पूरा data यहाँ पर clear हो जाएगा जो भी आपने group या ungroup किया होगा वो सब कुछ clear हो जाएगा इसके बाद का next feature है वो है subtotal यह बहुती बहतरीन feature है excel का तो इसके लिए आपको क्या करना होगा data को वापस से पूरा select करना होगा select करने के बाद यहाँ पर आपको जाना होगा subtotal पर यहाँ आप विलाल हम sum का function यूज करेंगे क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो भी हमारा data हो यानि mouse है तो माइस की जो भी range है हमारी total उनका grand total आ जाए उसी तरीके से keyboard की जो भी अलग-अलग range है उन सभी को plus करके यहाँ पर हमारे सामने represent कर दे तो इसलिए हम यहाँ पर select करेंगे sum को और यहाँ आपको price को select करना होगा क्योंकि price को हमें यहाँ पर press कराना है और simply आपको ok press कर देना है तो आप देखेंगे आपका जो mouse का total था वो यहाँ पर आपके सामने represent हो गया 150, 130, 165, 180 अगर इन सबको आप total करेंगे तो 625 यह आपका answer आएगा इसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर आपका सारा data grand total में convert हो चुका है उसी तरीके से अगर आप नीचे जाते हैं तो नीचे आप देखेंगे आपका grand total यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगा यहाँ जो भी आपने total किया है इन सबी का grand total आपके सामने यहाँ पर represent हो जाएगा यहाँ पर आप data को minus करेंगे तो आपका data यहाँ पर hide हो जाएगा और इस तरीके से आप अपने data को hide करके उनका grand total represent करा सकते हैं इस तरीके से आप अपने data में बता सकते हैं कि आपने total purchasing की थी, mouse की वो इतने की की थी, keyboard की total purchasing आपके इतने की हुई है, UPS की total purchasing आपके इतने की हुई है, SMPS की total purchasing आपके इतने की हुई है, और सब का अगर grand total हम निकालें, तो यहाँ पर इस सब का grand total आपके सानों represent हो जाएगा, इसके बाद अगर आप इसे शो कराएंगे तो शो पर जैसी आप क्लिक करेंगे यहापर आपका डेटा वापस से शो हो जाएगा और अगर आप हाइड पर क्लिक करेंगे वापस से आपका डेटा यहापर हाइड हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने डेटा को बहुत ही श झाल झाल